हर दिन एक नया वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन।
नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Asia Telecom आपका चैनल। दोस्तों, इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाया था कि अगर आपका फ़ोन चोरी हो जाए तो उस क्या प्रोसेस है, सबसे जो प्रॉपरली प्रोसेस की जाती है कि एफआईआर करना है तो किस way में करना है और एफआईआर करने के बाद आप कहाँ कहाँ जा सकते हैं अपने फ़ोन को और क्या क्या प्रोसेस कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये तो रहा था कि अगर आपका फ़ोन खो जाता है और आप अपने फ़ोन को ढूंढना चाहते हैं। दोस्तों, आज के सेक्शन में मैं आपको बताऊंगा कि कभी-कभी ऐसा होता है कि हम हमारा फ़ोन खो जाता है और हम जब एफआईआर कराने जाते हैं तो हमारे पास IMEI number भी नहीं होता है क्योंकि वो फ़ोन में लिखा होता है। तो मैं आपको बताऊंगा आज के सेशन में कि आपका अगर फ़ोन गुम जाए तो उसका IMEI number कहाँ से पता करें। देखिए दोस्तों, IMEI number कहाँ कहाँ लिखे होते हैं सबसे पहले मैं आपको बता दूं। अगर आपके पास में iPhone है तो iPhone में जो IMEI number होते हैं वो ज़्यादातर उस फ़ोन के पीछे लिखे होते हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर। और iPhone की जो IMEI प्लेट होती है, मतलब जो हम बात करें जो उसके सिम कार्ड की प्लेट होती है, उसमें भी उसका IMEI number लिखा होता है। बैटरी के पीछे भी IMEI number लिखा होता है जहाँ एक स्टिकर होता है। तो दोस्तों, आपको IMEI number जो मिलेगा वो मिलेगा आपके बॉक्स पर। तो उस बॉक्स पे आपको एक स्टिकर चिपका होगा, सील स्टिकर, जिस पे आपका IMEI number लिखा होगा। इस तरह का सील स्टिकर होगा जिस पे आपको IMEI number मिल जाएगा। और ये स्टिकर सेम आपके बिल पर भी होता है दोस्तों, और जो हमारे मोबाइल का बिल होता है उसमें भी IMEI number लिखा होता है। दोस्तों, ये रहा IMEI पता करने का तरीका। मान लीजिए आपके हाथ में बॉक्स भी नहीं है, स्टिकर भी नहीं है, तो आप IMEI कैसे ढूंढेंगे? तो चलिए, एंड्रॉयड चला रहे हैं तो मैं आपको तरीका बता देता हूं। अगर आप iPhone चला रहे हैं और आपको IMEI number ढूंढना है तो आपको iCloud में जाना पड़ेगा, iCloud ID में, और वहां पे एक्टिवेट करके सेम जैसे हम अभी एंड्रॉयड का ढूंढेंगे वैसे आप ढूंढेंगे दोस्तों। दूसरा तरीका IMEI ढूंढने का, आप अपने सर्विस प्रोवाइडर से भी कॉल करके IMEI number आप उस फोन का पूछ सकते हैं। चलिए मैं आपको बताता हूं, अगर आपका फ़ोन चोरी हो गया है और आपके पास में IMEI number नहीं है, ना उसका फ़ोन बिल है, ना उसका डब्बा है, अभी उसका IMEI number कैसे पता करें? क्योंकि आपको एफआईआर करते समय फ़ोन की IMEI देना बहुत ज़रूरी होता है दोस्तों। तो आपको करना क्या होगा, आपको गूगल पे जाना है और यहाँ लिखना है आपको सेटिंग स्लैश डैशबोर्ड। तो ये आपको लिखना है दोस्तों। ये जैसे आप लिखेंगे यहाँ पर, आप उसके बाद में इसको एंटर कर दीजिएगा। और एक बात ध्यान रखिएगा, ये लिखने के पहले आप उस ईमेल आईडी से एंटर हो जाइएगा जिस ईमेल आईडी से आप चाहते हैं कि आप अपना अकाउंट ढूंढें। तो चलिए मैं उस ईमेल आईडी से एंटर हो जाता हूं। अब मैं फिर से वो चीज़ लिखूंगा। जैसे ही मैं लिख देता हूं दोस्तों सेटिंग डैशबोर्ड, तो सबसे पहला गूगल का जो डैशबोर्ड है वो आ जाता है। तो क्योंकि मैंने अपने एंड्रॉयड में अपना प्ले स्टोर बनाया होगा, अपना अकाउंट बनाया होगा, तो ऑब्वियस है कि मेरा जो सारा डाटा है वो गूगल सेव करता है ऑनलाइन। तो देख लेते हैं कि मेरा IMEI number यहाँ पे शो होगा कि नहीं होगा। तो आपको देखना क्या, आपको करना है क्या, डैशबोर्ड पर जाना है, आपको क्लिक करना है। तो आपको जो पहला आपको मिलेगा डैशबोर्ड का, मैं आपको दिखा देता हूँ, वो आपको इस तरह का मिलेगा। आपको करना है क्या, इसको क्लिक करना है और जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे वो फिर से आपको साइनिंग मांग रहा है। तो चलिए फिर से साइनिंग कर देते हैं अपनी उसी आईडी पर जिस आईडी से हम प्ले स्टोर चलाते हैं, और यहाँ पर पासवर्ड दे देते हैं। चलिए तो दोस्तों हम आ गए हैं अपने गूगल अकाउंट के डैशबोर्ड पर। अब यहाँ पर वो हमें बता रहा है कि हम गूगल अकाउंट की कौन-कौन सी जो उसकी सर्विस है वो हम यूज़ कर रहे हैं। तो एक अकाउंट, एडसेंस, ये सारी और तीन एंड्रॉयड फ़ोन अभी तक इससे हम कनेक्ट कर चुके हैं। तो यहाँ पर आप जैसे कि देख रहे होंगे जो मेन हमारा पॉइंट है वो तीन एंड्रॉयड फ़ोन है जो यहाँ पर हम कनेक्ट किए हुए हैं इस फ़ोन से। तो चलिए दो बुक में, दो लाइब्रेरी दो बुक में है, दो दस बुक सेल्फ में है, एक कैलेंडर, बुक मार्क में उनतीस हैं, क्रोम के कॉन्टैक्ट सत्रह कॉन्टैक्ट इसके साथ सेव हैं। तो यहाँ पर आप कॉन्टैक्ट भी चेक कर सकते हैं आपके, और जीमेल में इतना कन्वर्सेशन सेव है। चलिए ओके, गूगल प्लस और लोकल हिस्ट्री, तो ये सब दोस्तों ये फ़ोटो 27 फ़ोटो मेरी टोटल सेव हैं और पहले की इक्यावन। तो यहाँ पे हम बात करेंगे 27, सॉरी 27 एल्बम है जिसमें टोटल इक्यावन फ़ोटो हैं। और इंस्टॉल जो ऐप मैंने अब तक किए हैं वो 164 ऐप्स हैं। यहाँ पर सारे ऐप्स का भी जायजा आप ले सकते हो कि कौन-कौन से ऐप्स आप इंस्टॉल कर चुके हो। और अबाउट मी में यहाँ पर और सर्च हिस्ट्री जो जो सर्च किया है, और यूट्यूब में जो वीडियो डले हुए हैं वो टोटल तैंतीस वीडियो हैं, प्लेलिस्ट में छः हैं। तो ये तो हो गया पूरे हिस्ट्री का। अब हम जाएंगे एंड्रॉयड में और एंड्रॉयड में जाके हम इसको क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए तो सब कुछ आपके सामने है। अगर यहाँ पे मैंने एक लावा अल्फ़ा एल एयरटेल जिसमें सिम चला रहा था और जो उसका IMEI number देखिए ये मिल गया मुझे, और यहाँ पे लास्ट एक्टिविटी भी यहाँ पे बता रहा है और रजिस्टर इस टाइम पे हुआ था। और यहाँ पे बैकअप की बात करेंगे तो ये बैकअप होता रहता है। हम जब अपना गूगल अकाउंट बनाते हैं तो दोस्तों ज़्यादातर वो ऑनलाइन ही अपडेट होता रहता है और वो बैकग्राउंड में अपडेट होता है। तो ये चीज़ जैसे यहाँ पे बात करें Xiaomi का Redmi 3S, इसका IMEI number ये रहा, और अभी ये लास्ट एक्टिवेट तो ये कल की बता रहा है। और लावा अल्फ़ा एल यहाँ पे मतलब इसको एक बार फिर रजिस्टर किया गया, तो ये एक लावा अल्फ़ा एल दोस्तों, और ये दूसरी सिम के साथ रजिस्टर किया गया। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि लावा अल्फ़ा एल एयरटेल के साथ रजिस्टर जब किया गया तो यहाँ पर आ, वो उसके लास्ट एक्टिविटी सीन बता दी गई। जब यहाँ पे वही फ़ोन को रिलायंस के साथ एक्टिवेट किया गया तो यहाँ पर उसने अलग एक अपनी एक्टिविटी बताई। तो इस तरह से आप उसको एक्टिविटी बता देख सकते हैं।
तो ये तरीका है आपके फ़ोन का IMEI number पता करने का। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको अपना IMEI number आपने ढूंढ लिया होगा और आपने पता भी कर लिया होगा। तो इसी तरह आपको जाना है गूगल पे, आपको एड्रेस बार पे गूगल सेटिंग स्लैश डैशबोर्ड लिखना है और ये लिखने पर आप अपने फ़ोन की जो भी सेटिंग जो भी सर्विस है उस पर आ जाते हैं और एंड्रॉयड पे क्लिक करके आपको अपना IMEI number प्राप्त कर लेना है। चलिए मिलते हैं किसी नए वीडियो पे। दोस्तों अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पे जाके सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपने डाउनलोड हमारे जो मोबाइल रिपेयरिंग ऐप्स है वो डाउनलोड नहीं किया तो उसको डाउनलोड कर लीजिएगा। Thank you very much, मिलते हैं किसी नए वीडियो पर।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज हमने एक नया ऐप्स ऑन लॉन्च किया है। ये ऐप्स है बेसिकली सॉफ्टवेयर टूल्स के बारे में जो हम बात करें अगर सैमसंग एफआरपी की तो उसका जो इजी टूल है आप यहाँ से उसको डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों इसमें आपको बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी। इस टूल के अलावा ओप्पो का आपको टूल मिल जाएगा, फिराना का क्रैक्स मिल जाएगा, एसपी के सारे टूल मिल जाएंगे, ओडीन के मिल जाएंगे, फैल्कन का आपको क्रैक मिल जाएगा, आपको एम आई शाओमी का सारे रोम मिल जाएंगे। अगर इसमें आप कोई सा भी रोम इसमें सिर्फ एक क्लिक से आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं अपने मोबाइल में। हम बात करेंगे M I account remove firmware मिल जाएगा, जो एम आई अकाउंट को रिमूव करने वाला जो स्टॉक रोम होता है वो आपको मिल जाएगा। Android fastboot reset, R B swap, Samsung F R P, या कैसे हम मैनुअली स्प्रेक्ट्रम की जो ड्राइवर होते हैं उसको हम इंस्टॉल करें, तो ये सारी चीज़ आपको यहाँ पे मिल जाएगी दोस्तों। मीडिया टेक में ये सारी चीज़ मिल जाएगी, कैसे उसको मैनुअली इंस्टॉल करें और उसकी जो लिंक होती है वो लिंक आपको मिल जाएगी यहाँ पर, डाउनलोड लिंक आपको सारी लिंकें आपको मिल जाएंगी। और हम बात करेंगे एम आई अकाउंट की, अगर एम आई अकाउंट है उसको बाईपास करना है तो कैसे करेंगे, तो इसका लिंक मिल जाएगा आपको।
हमारे ऐप्स डाउनलोड करने के लिए आप गूगल प्ले स्टोर में जाकर सर्च बार में Asia Telecom सर्च करें, Asia Telecom लिखें और Asia Telecom लिखने के बाद आपको हमारे मोबाइल रिपेयरिंग ऐप्स जिसमें सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर और भी काफ़ी ऐप्स हैं जिसमें मोबाइल रिपेयरिंग वीडियो और mobile repairing tools, mobile repairing software और मोबाइल रिपेयरिंग हार्डवेयर के काफ़ी ऐप्स आपको मिल जाएंगे। इसको इन ऐप्स को अपने मोबाइल में इंस्टॉल करके लाभ उठाएं।
An ISO 9001 and 2008 Certified Institute. Asia Telecom. Advanced Mobile Repairing Institute. Call for admission 0964413997 2. Download mobile free repairing Android apps. Link in description.